नमस्कार साथियों, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे YouTube चैनल उत्तर प्रदेश की बात अमरेंद्र के साथ। जैसा कि साथियों आप लोगों को पता है कि आज इस समय जो विषय चल रहा है हमारे किसानों पर लगातार लाठियां, दिल्ली सरकार जो इतना बेरहम हो गई है कि जिनका हम खाते हैं उन्हीं की हम बजाते हैं, इस तर्ज पर दिल्ली सरकार हमारे किसानों के साथ काम कर रही है। तो साथियों, video को आगे चलने से पहले आप लोग इसको, इस चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब कर दीजिए और चैनल को शेयर कर दीजिए ताकि आ, हमारी video अधिक से अधिक लोगों तक पहुंच पाए और अपनी बात हम आसानी से रख पाएँ। तो साथियों, आज का मुद्दा हम शुरू करते हैं कि जिनकी हम खाते हैं उन्हीं की हम बजाते हैं। ऐसा हम नहीं कह रहे हैं साथियों, ये हमारे देश के जो मुखिया हैं वो ऐसा कार्य कर रहे हैं। तो साथियों, ये बहुत ही निंदनीय है। कम से कम जिनकी खाइए उनकी न बजाइए। आप लोगों को पता ही है कि हमारे हरियाणा पंजाब के किसान भाई लगातार प्रोटेस्ट कर रहे हैं दिल्ली में अपनी बात को रखने के लिए, क्योंकि लोकतंत्र में हमें ये अधिकार मिला है कि हम अपनी बात लोकतांत्रिक तरीके से दिल्ली की सरकार हो, चाहे प्रदेश की सरकार हो या अपने ज़िले का, जहां भी अपनी हम बात रखना चाहें वहां आसानी से रख सकें और जो भी प्रोटेस्ट करना चाहते हैं शांतिपूर्वक कर सकें। लेकिन आज का ये विषम दौर चल रहा है, रहनुमाओं और गुंडों की राज चल रही है, उसमें हम अपनी बात भी आसानी से नहीं रख पा रहे हैं। तो साथियों, ये बहुत ही दुखद दौर है। आप लोग देख ही रहे हैं कि उन बुजुर्ग किसानों के ऊपर इतना आताताई तरीके से लाठियां क्यों चलाई जा रही हैं, आखिर क्या दिक्कत है? क्या वो तोप और गोले लेकर दिल्ली पर कूच कर रहे हैं, इनकी गद्दी इनसे छीन रहे हैं? ऐसा कुछ भी नहीं है। सिर्फ और सिर्फ अपनी बातों को रखने के लिए वह दिल्ली जा रहे हैं, एक प्रोटेस्ट करना चाहते हैं, बताना चाहते हैं कि जो आप बिल लाए हैं उसके हम अगेंस्ट हैं। लेकिन साथियों, बहुत ही कह सकते हैं आप कि बहुत ही दयनीय स्थिति आ गई है कि हम लोकतंत्र में अपनी बात भी नहीं उठा पा रहे हैं। साथियों, सरकार को नहीं पता रहा है, पता है अभी, और इनको ऐसा समझ, ऐसा समझ रहे हैं कि सर्वे सर्वा हम ही हैं। तो जो बौछार की पानियों की बौछार से किसान को डराना चाहते हैं, उनको नहीं पता है कि किसान ट्यूबवेल के पानी से कुल्ला करता है और सुबह सुबह उठकर ऐसे तमाम कार्य होते हैं, विसंगतियां होती हैं जिनको वो करता है। लेकिन ये दिल्ली के रहनुमा हैं, इनको नहीं समझ में आ रहा है कि आज नहीं संभले तो कल उखाड़ के फेंक दिए जाओगे। हम सैल्यूट करते हैं अपने देश के हरियाणा, पंजाब के किसान को कि वो जागरूक हो चुके हैं और इन आताताई सरकार और इन निहंगों को उखाड़ने के लिए दिल्ली के बॉर्डर पे लगातार डटे हैं। साथियों, अमित शाह का भी आया बयान कि हम किसानों का जो बिल लाए हैं वो बहुत अच्छा बिल है और लोग इस पे राजनीति कर रहे हैं। कतई नहीं राजनीति कर रहे हैं, वो अपनी बात अपन रखना चाहते हैं और आप उनकी बात सुनना नहीं चाहते। तो ये बहुत ही दुर्भाग्य है। आप सभी लोग इस video को अधिक से अधिक शेयर करिए और लोगों को अपनी आवाज़ सोशल मीडिया के माध्यम से उठाइए कि ये किसान मजबूर लाचार भले है, लेकिन आपको अपनी औकात ज़रूर दिखाएगा और आपको दिल्ली से उखाड़ के जहां से आप आए थे वहीं भगा देगा। नमस्कार साथियों।